मस्कार दोस्तों कैसे हो आई होप अच्छे होंगे आप सब दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं बताऊंगा आपको मेरे भाई फेस्बुक पेज का आपको नाम कैसे चेंज करना है देखो पहले का वर्जन अलग था फेस्बुक का और आपका वर्जन अलग है इस टाइम पे जो फेस्बुक है मेटा के अंडर आता है और अभी के टाइम पे पेस्बुक ने सब कुछ चेंज कर दिया अपनी शेटिक के अंडर तो भाई मैं आज आपको स्टेब बाई स्टेब फेस्बुक का नाम चैंज करना बताऊंगा चलो चलते हैं अपनी mobile की skin को own करके मैं आपको step by step बताता हूँ यार उससे पहले यार channel पने तो channel को subscribe कर देना है इतना सा काम जरू कर देना है मेरा भी बला हो जाएगा और आपका भी बला हो जाएगा चलो चलते हैं आपका एक subscribe मेरे लिए बहुत केमती है और like जरू कर देना चलो चलते हैं मैंने कर दिया है मेरी mobile की side skin को own दोस्तों सबसे पहले आपको जाना है अपने play store पे play store सबके mobile में होता है play store पे यहाँ पे आपको जाना है और search करना है facebook facebook search करना है के बाद आपको मेरे बाइ इस तरह का interface आएगा आपको यहाँ पे करना है update ठीक है अगर आपका facebook पहले से update है तो कोई दिक्कत नहीं है जिसका update नहीं है उसको update कर लेना है मेरा पहले से यहाँ पे update है चलो मैं इसको यहाँ से करता हूँ open ठीक है open मैंने कर दिया है facebook page जैसे कि मेरा facebook page यहाँ पे हो गया open ध्यान से सुनना है मेरे भाई इसकी बिल्कुल मत करना एक भी कुछ भी है अब मैं क्या करता हूँ अब मैं करता हूँ यहाँ लोगो पे click लोगो पे click करने के बाद मेरे भाई अब आपको एक उपर यहाँ पे setting का हम setting से click करते थे और उधर एक option आता था है यहाँ पे नाम चैन्ज करने के लेकिन meta के under आने के बाद facebook instagram उसके बाद से यह जो facebook का नाम चैन्ज करने का तरीका बिल्कुली चैन्ज कर दिया इसने ठीक है इस time पे meta के under एक facebook आ रहा है और एक instagram आ ठीक है चलो page setting पे करता हूं मैं simply click page setting पे click करने के बाद यहां पे बहुत सारी option आ जाएंगे आपके पास privacy वगएरा सब कुछ लेकिन अपना काम है name change करने का name यहां पे मैंने कर दिया है click name change करने के लिए बाद यहां पे name पे जो भी आप name change करना चाहते हो अपने facebook page का उसको आप simply यहां पे type करने है like मैं जैसे मेरे channel का नाम यहां पे type करता हूं tag champion दोशा ठीक है आप option आ रहा है देखो एक चीज़ और बता देता हूं इसमें option आ रहा है if you change your name on facebook you cannot change it again for 60 days यानि कि आप अपना जो वापीस नाम change करोगे दो मैने के पहले नहीं कर सकते हैं और 60 days बहुत होते हैं क्लिक उसके बाद simply आपका एक password मांगेगा Facebook यानि कि भाई अगर password देखो privacy जरूर होती है कोई पता नहीं क्या दूसरा आप नाम change करते हैं इसलिए password मांगता है like मैंने मेरा password यहां पर लगा देता हूँ आप भी अपना Facebook का जो password है वही लगा नव शेव चैंज पर मैंने करता हूँ किलिक यह लो जी यह लो जी और मेरा नाम चैंज हो गया है फुल नम टैक चैंपियन दो सा आ चुक है और यहां पर एक यहां पर चोड़ा लिग दिया यू के नोट चैंज यह नहीं कि आप साट डेस तक नहीं कर सकते और आपने जो लाश्ट नहीं चैंज किया था पंदरा अगस्त को यह नहीं कि आज 15 अगस्त तो लिए जो वीडियो बना रहा हूं 15 अगस्त को आपने चैंज किया तरिक वगेर सब कुछ आ जाएगा ठीक है तो आपका वाश्टाम नाम चैंज हो गया है चलो मैं बता देता हूं आपको आपको नाम चैंज हो गया है पू देख सकते हो दोस्तों टेग चैंपियन दोस्ता नाम से चैंज हो चुका है आप देख सकते हो पूरा भाई यहाँ पर फेस्बुक पेज बन चुका है ठीक है तो आप देख सकते हो यहाँ पर नाम चैंज हो गया है बाई शिंपली मात तर दो मिनिटर का समय लगा ज्यादा